लखनू लखनू से सौधी अरब की उडान के करीब 300 यात्रियों को एक संकीर्ण पलायन किया गया जब बुधवार शाम को उडान भरने के दोरान विमान के सामने का पहिया उतर गया। विमान अंततह रणवे के बीच में फंसे हो गए जिससे अधिकारियों ने एयर उपरेशन के लिए हवाई अड़े को बंद कर दिया। इस खटना ने कम से कम तीन उडाने रग की और चह के मोर। रिपोर्टों के मुताबिक साओधी अरब एरलाइन्स के विमान ASV 895 में विमान के चह चालक दलसह 298 यातरियों के साथ सुबह लगभग 5.30 बजे प्रस्थान करने का फैसला किया गया था। विमान ने रणवे पर टेक्स लगाने शुरू कर दिया जब पाइलट को एक तक्नीकी कठिनाई का पता चला और ले जाना बंद कर दिया। हालांकि हवाय अड़े अधिकारियों ने टिपनी करने से इंकार कर दिया, सूत्रों का कहना है कि यह समस्या विमान के सामने के पहिये में हुई थी, जब यह बंद हो गई थी। एयर बस 330 विमान, लखनव हवाय अड़े से संचालित सबसे भारी उरान मशीन में से एक था, बाद में रनवे में फंसे हो गया और इसे दूर नहीं किया जा सका। यात्रियों को अंततह रनवे पर विसर्जित कर दिया गया था और बसों के माध्यम से टर्मिनल पर वापस आ गया था। यात्रियों ने दावा किया कि विमान के रनवे पर गती प्राप्ठ होने के बाद जूर से ध्वनीक्षनों की सुनवाई